जय हिंद साथियों, आज हम अपने इस नए वीडियो में आगामी उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती 2021 के लिखित परीक्षा के संदर्भ में जो हमारा जीएस का सेक्शन है उसमें मूल विधि विषय पर हम एक बार फिर से चर्चा करेंगे। अभी तक मूल विधि में हम देख रहे थे भारतीय दंड विधान या IPC 1860 हो। अब हम IPC 1860 में अभी तक हमने देखा प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार, हमने एक एक धारा जो है उनको पढ़ा और प्राइवेट प्रतिरक्षा के अधिकार के बाद हमने ये देखा कि दुष्प्रेरण क्या है। एक बार हम फिर से जल्दी जल्दी चर्चा कर लेते हैं। IPC 107 में दुष्प्रेरण को परिभाषित किया गया है। दुष्प्रेरण किसी कार्य को उकसाने वाली जो बात है, उकसाने वाली जो प्रक्रिया है, किसी अपराध को करने के लिए उकसाने वाली, कि जैसे कोई आदमी किसी अन्य व्यक्ति को अपराध करने के लिए उकसाने उकसाने वाला कार्य करता है, वह है दुष्प्रेरण। तो IPC 107 में दुष्प्रेरण की प्रक्रिया को परिभाषित किया गया है। दुष्प्रेरण है क्या? 108 में दुष्प्रेरक की बात की गई है। दुष्प्रेरक जो दुष्प्रेरण का कार्य करता है। और IPC 109 में दुष्प्रेरण के लिए दंड की बात की गई है। और इसी में एक और धारा है 108 का, और यह है भारत से बाहर किए गए अपराधों का दुष्प्रेरण। भारत से बाहर के अपराधों का दुष्प्रेरण।
इतनी बातें हमने अपने अंतिम लेक्चर में की थी। दुष्प्रेरण 107 में, दुष्प्रेरक 108 में। दुष्प्रेरण के लिए जो दंड का प्रावधान किया गया है वह 109 में है और 108 का में भारत से बाहर के अपराधों का दुष्प्रेरण। इतनी बातें हमने अभी तक के अपने लेक्चर में की थी और आज हम एक नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं और वह है राज्य के विरुद्ध अपराध। क्या है? राज्य के विरुद्ध अपराध। साथियों, किसी देश को चलाने के लिए जिस व्यवस्था की जरूरत होती है, जिस कायदे कानून की आवश्यकता है, रूल एंड रेगुलेशंस की, उसे हम आसान भाषा में संविधान कहते हैं कि एक देश, एक राष्ट्र एक संविधान से चलता है और उस संविधान के खिलाफ जो कार्य होता है, उस संघीय ढांचे को चलाने के लिए जो कायदे कानून बने हैं, उनके खिलाफ जो कार्य होता है उसको ही हम राज्य के विरुद्ध किया गया अपराध समझते हैं। कि ऐसा समझा जाता है कि अगर कोई कार्य या अगर कोई अपराध हो संघीय ढांचे को चलाने के लिए जो निर्धारित कायदे कानून हैं उनके खिलाफ किया जाता है, तो ऐसा समझा जाता है कि वह अपराध, वह कार्य राज्य के विरुद्ध किया गया अपराध होगा। या संघीय ढांचे को या संविधान को चलाने के लिए जो हमारे संवैधानिक पद हैं, जैसे राष्ट्रपति जी हैं, राज्यपाल हैं, इनके ऊपर यदि कोई अपराध किया जाता है, इनके ऊपर यदि कोई हमला किया जाता है, तो वो भी समझा जाता है कि वह कृत्य या वह अपराध राज्य के विरुद्ध अपराध माना जाएगा।
तो हम चर्चा करते हैं राज्य के विरुद्ध अपराध की, कि राज्य के विरुद्ध अपराध हैं क्या, और इसके तहत जो महत्वपूर्ण धाराएं हैं भारतीय दंड विधान की, हम उसकी चर्चा करते हैं। साथियों, प्रायः जो परीक्षाओं में सवाल आते हैं वह धारा और धारा से संबंधित जो बातें हैं उनके संबंध में कि कौन सी धारा किस अपराध से संबंधित है, या तो ये पूछते हैं, या इस अपराध का या हत्या का या चोरी का जिस भी तरीके का अपराध हो उस अपराध का दंड किस धारा में है, ये पूछा जाता है। किसी अपराध के दंड स्वरूप जो सजाएं हैं वो कितनी हैं, ये रेयरली पूछते हैं या नहीं पूछते हैं। तो हम एक एक करके चर्चा करते हैं राज्य के विरुद्ध जो अपराध हैं उनके संबंध में, और शुरुआत करते हैं धारा 121 से। साथियों, धारा 121 यह बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है हमारी आगामी उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती 2021 की लिखित परीक्षा के संदर्भ में। धारा 21 क्या कहती है या धारा 21 में क्या बातें कही गई हैं? राज्य के विरुद्ध युद्ध करना या राज्य के विरुद्ध युद्ध करने का दुष्प्रेरण करना। धारा 121 में यह बात कही गई है, राज्य के विरुद्ध युद्ध करना या राज्य के विरुद्ध युद्ध करने का दुष्प्रेरण करना। यह बातें धारा 121 के तहत कही गई की गई हैं। और इस धारा में, धारा 121 में राज्य के विरुद्ध युद्ध अथवा राज्य के विरुद्ध युद्ध करने के दुष्प्रेरण को प्रतिबंधित किया गया है एवं दंड का प्रावधान किया गया है। हम जैसे समझ लेते हैं कि राज्य के विरुद्ध युद्ध करने का दुष्प्रेरण होता कैसे है। जैसे मान लीजिए कि एक देश है, एक देश है, उसमें कई तरीके के संगठन संचालित होते हैं। हर संगठन की अपनी अलग अलग मांगे होती हैं, हर संगठन के अलग अलग नेता होते हैं या उस संगठन को चलाने वाले होते हैं। यदि कोई संगठन किसी देश में जो चल रहा है वह अपनी किसी मांग को लेकर सड़क पर उतरता है और उस संगठन की जो मांग है वो धीरे धीरे हिंसक वारदातों में बदल जाती है और संगठन का जो नेता है वह अपने संगठन के कार्यकर्ताओं से कहता है कि आप राष्ट्र के विरुद्ध युद्ध की तैयारी करो, तो ऐसा समझा जाता है कि वह नेता जिस संगठन का है वह राज्य के विरुद्ध युद्ध करने का दुष्प्रेरण करता है और इसे ही धारा 121 में बताया गया है, राज्य के विरुद्ध युद्ध करना या राज्य के विरुद्ध युद्ध करने का दुष्प्रेरण करना। यह बातें धारा 121 में बतलाई गई है। और इसी से संबंधित एक और धारा है, हम उसकी भी चर्चा कर लेते हैं, और वो है धारा 121 क। धारा 121 क में क्या बातें कही गई हैं? राज्य के विरुद्ध युद्ध करने के लिए आपराधिक षड्यंत्र करना, आपराधिक षड्यंत्र करना। जैसा कि हमने अपनी अंतिम कक्षा में देखा था, अपनी अंतिम वीडियो में, भारतीय दंड विधान की धारा 120 क और 120 ख के बारे में, 120 का यह आपराधिक षड्यंत्र से संबंधित था और भारतीय दंड विधान की धारा 120 बी या 120 ख यह आपराधिक षड्यंत्र के दंड से संबंधित था। और धारा 121 क कहता है राज्य के विरुद्ध युद्ध करने के लिए आपराधिक षड्यंत्र करना। यह धारा 121 क में यह बातें कही गई हैं।
अब एक अगली धारा है, उसकी भी हम यहां पर राज्य के विरुद्ध युद्ध का जो अपराध है उसी के अनुक्रम में हम चर्चा करते हैं, और वह भी इसी के बाद की धारा है, और वह है धारा 122। साथियों, धारा 122 में कौन-कौन से बातें बतलाई गई हैं इसकी चर्चा करते हैं। 122 में कहा गया है राज्य के विरुद्ध युद्ध करने के लिए या युद्ध करने के आशय से आयुध आदि संग्रहित करना। आयुध आदि संग्रहित करने का मतलब है कि आपने अत्याधुनिक असलहों की व्यवस्था की राज्य के विरुद्ध युद्ध करने में, या कोई अपराधी राज्य के विरुद्ध युद्ध करने में ग्रेनेड लाके जमा करता है या असलहे जमा करता है, असॉल्ट राइफल्स की व्यवस्था करता है राज्य के विरुद्ध युद्ध के लिए, तो इसे ही धारा 122 में प्रतिबंधित किया गया है और इसमें दंड का प्रावधान किया गया है। राज्य के विरुद्ध यदि कोई युद्ध करने के लिए आयुध आदि संग्रहित करता है तो उसे भारतीय दंड विधान की धारा 122 का दोषी पाया जाएगा और उसे सजा मिलेगी। अर्थात धारा 122 में क्या बातें कही गई हैं? राज्य के विरुद्ध युद्ध करने के लिए आयुध आदि का संग्रहण करना, आयुध आदि को एकत्र करना, यह बातें धारा 122 में कही गई हैं। इसी से संबंधित एक अगली धारा है, वह है भारतीय दंड विधान की धारा 123। और धारा 123 में कहा गया है राज्य के विरुद्ध युद्ध करने, राज्य के विरुद्ध युद्ध करने की परिकल्पना को, की परिकल्पना को सुकर बनाने, यह आपके लिए एक नया शब्द होगा, के आशय से छिपाना। धारा 123, राज्य के विरुद्ध युद्ध करने की परिकल्पना को सुकर बनाने, सुकर बनाने का अर्थ है आसान बनाने, सुकर बनाने का अर्थ है आसान बनाने। राज्य के विरुद्ध युद्ध करने की परिकल्पना को सुकर या आसान बनाने की, बनाने के आशय से उसको छिपा लेना, यह है भारतीय दंड संहिता की धारा 123। और इसी धारा में इसको प्रतिबंधित किया भी किया गया है और इसमें दंड का प्रावधान किया गया है। तो धारा 123 किससे संबंधित है? धारा 123 राज्य के विरुद्ध युद्ध करने की परिकल्पना को आसान या सुकर बनाने की के आशय से छिपाना, यही है धारा 123। अब इसी अनुक्रम में एक अगली धारा है और यह भी एक महत्वपूर्ण धारा है जिसकी हम अब चर्चा करने जा रहे हैं, और वह है धारा 124। साथियों, धारा 124 में क्या बातें की गई हैं? राष्ट्रपति और राज्यपाल, इनको हम यहां लिख लेते हैं, फिर समझते हैं। साथियों, जो हमारी संघीय कार्यपालिका है, संघ में जो प्रथम व्यक्ति है वह है राष्ट्रपति और राज्य में जो प्रथम व्यक्ति है वह है राज्यपाल। तो धारा 124 के अनुसार राष्ट्रपति अथवा राज्यपाल को, राष्ट्रपति अथवा राज्यपाल पर हमला करना, जो हमारे संघीय की कार्यपालिका है उसमें राष्ट्रपति अथवा राज्यपाल पर हमला करना, यह है 124 के तहत। या इसमें एक और बात है जो समझने लायक है कि हमला राष्ट्रपति या राज्यपाल पर क्यों किया जाए। इनकी विधिपूर्ण जो शक्तियाँ हैं, भारतीय दंड विधान की धारा 124 के अनुसार राष्ट्रपति तथा राज्यपाल की विधिपूर्ण शक्तियों का प्रयोग करने के लिए जो विवश करता है और इस आशय से राष्ट्रपति अथवा राज्यपाल पर हमला करता है। विधिपूर्ण शक्तियों के प्रयोग करने के लिए विवश करना एवं उन पर हमला करना, उन पर अर्थात किस, अर्थात किस पर? राष्ट्रपति अथवा राज्यपाल पर। राष्ट्रपति अथवा राज्यपाल की विधिपूर्ण शक्तियों के प्रयोग के लिए विवश करना, दबाव डालना या राष्ट्रपति अथवा राज्यपाल पर हमला करना, यह है भारतीय दंड विधान की धारा 124 में यह बातें कही गई हैं और इसी धारा में इसे प्रतिबंधित किया गया है कि अगर कोई राष्ट्रपति अथवा राज्यपाल की विधिपूर्ण शक्तियों का प्रयोग करने के लिए उन्हें विवश करता है या उन पर हमला करता है तो उसे भारतीय दंड विधान की धारा 124 के तहत प्रतिबंधित किया गया है और इसी धारा में इसको दंड को, दंड का प्रावधान किया गया है। यह है भारतीय दंड विधान की धारा 124। अब इसी अनुक्रम में एक और और सर्वाधिक महत्वपूर्ण धारा है। इस धारा के संबंध में प्रायः आप समाचार पत्रों में या न्यूज चैनल्स में देखते होंगे और अब हम उसी की चर्चा करने जा रहे हैं। धारा 124 ए, धारा 124 ए। साथियों, भारतीय दंड विधान की जो धारा 124 है, 124 ए, यह बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है। परीक्षा के लिहाज से भी यह बहुत महत्वपूर्ण है और यह धारा है राजद्रोह, इसके शब्द से, इस शब्द का क्या मतलब है, इससे आप सभी परिचित हैं। राजद्रोह क्या है? वह हर प्रकार का आपराधिक कृत्य जो संघीय ढांचे को चलाने वाले जो कायदे कानून है, संविधान है, या भारत की संप्रभुता, एकता एवं जो अखंडता है, उसको चैलेंज करने वाले वो सारे कृत्य, वो सारे अपराध, सारे कार्य राजद्रोह की श्रेणी में आते हैं। और जो राजद्रोह की धारा है वह है भारतीय दंड विधान की धारा 124 ए। 124 ए में राजद्रोह को परिभाषित किया गया है या 124 ए राजद्रोह से संबंधित है। यह बहुत महत्वपूर्ण धारा आपकी आगामी उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती 2021 की लिखित परीक्षा के संदर्भ में ये बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है और इसे हम सभी को याद रखना है कि राजद्रोह किस धारा में परिभाषित किया गया है, तो उसका हमें जवाब देना है 124 ए, 124 क या 124 ए। अब साथियों इसी अनुक्रम में एक धारा और है, उसको हम देख लेते हैं, वह है भारतीय दंड विधान की धारा 125, 125 या 125, सेक्शन 125 या धारा 125। साथियों धारा 125 क्या कहती है, इसको हम देखते हैं, समझते हैं। भारत सरकार से मित्रवत संबंध रखने वाले एशियाई देशों से युद्ध करना।
अर्थात 125 ए किससे संबंधित है? भारत सरकार से मित्रवत संबंध रखने वाले जो एशियाई देश हैं उनसे युद्ध करना। यह है धारा 125 और यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है। भारत सरकार से मित्रवत संबंध रखने वाले एशियाई देशों से युद्ध करना, यह है भारतीय दंड विधान की धारा 125। एक धारा इसमें और हमें पढ़नी है जहां से प्रश्न आ सकता है, और वह है इसी से संबंधित धारा 126। साथियों, धारा 125 में हमने देखा कि भारत सरकार से मित्रवत संबंध रखने वाले जो एशियाई देश हैं उनसे युद्ध करना, यह बातें कही गई हैं धारा 125 में। और धारा 126 में क्या बातें हैं? भारत सरकार से भारत सरकार से शांति का संबंध रखने वाली शक्तियों के क्षेत्र में लूटपाट करना। 125 क्या था? भारत सरकार से मैत्री संबंध या मित्रवत संबंध रखने वाले एशियाई देशों से युद्ध करना। और 126 भारतीय दंड विधान की धारा 126 है, भारत सरकार से शांति का संबंध रखने वाली शक्तियों के क्षेत्र में लूटपाट करना। यह है धारा 126। यह है राज्य के विरुद्ध अपराध से संबंधित अलग अलग धाराएं, जिसमें हमने देखा 121, 121 का, 122, 123, 124 का, 125 और 126, ये महत्वपूर्ण धाराएं राज्य के विरुद्ध किए गए अपराध से संबंधित हैं और इसे हम सभी को याद रखना है। ये परीक्षा के लिहाज से जो हमारी आगामी उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती 2021 की लिखित परीक्षा है उसके लिहाज से ये सारी धाराएं अत्यंत ही महत्वपूर्ण हैं। एक एक विषय को हमें इसी तरीके से एक एक धारा को पढ़ना है और याद रखना है, जिससे हम आगामी परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों का जवाब उचित ढंग से दे सकें। अब साथियों, इस आज के लेक्चर में राज्य के विरुद्ध जो अपराध हैं उसके लेक्चर में यदि आपको कोई बात ना समझ में आई हो तो आप नीचे लिखे कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। यदि साउंड में कोई प्रॉब्लम हो तो भी, या हैंडराइटिंग को आपको समझने में कोई प्रॉब्लम हो तो भी, या कोई भी धाराएं जो न समझ में आई हो तो भी आप उसे जरूर बताएं, मैं उसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में ही दूंगा। तो साथियों, मिलते हैं अब आप अपने भारतीय दंड विधान की अगली क्लास में। तब तक आप पढ़ते रहें और जो है एक एक धारा को तैयार करते रहें आगामी परीक्षा के संबंध में। तो साथियों, मिलते हैं भारतीय दंड विधान की अगली क्लास में। तब तक नमस्कार, जय हिंद।